राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ के द्वितीय सरसंघचालक परम पूजनीय श्री माधवराव सदाशिवराव गोलवलकर जी ज्ञान एवं भारतीय दर्शन के अद्वितीय प्रकाश स्तंभ थे। उनके शिष्यगण उन्हें आदर एवं स्नेह से गुरुजी कहने लगे। ये लोकप्रिय उपनाम सदा के लिए उनके साथ जुड़ा रहा। श्री गुरुजी के कार्यकाल में उनके बौद्धिक विचारों, वार्ताओं, चर्चाओं एवं राष्ट्रीय मुद्दों पर व्यक्त किए गए विचारों को एक पुस्तक के रूप में संकलित किया गया है। अंग्रेजी में बंच ऑफ थॉट्स एवं हिंदी में विचार नवनीत के नाम से प्रकाशित इस पुस्तक का देश की सभी प्रमुख भाषाओं में प्रकाशन हो चुका है। इस पुस्तक को चार खंडों में विभाजित किया गया है। पहले खंड में जीवन लक्ष्य, दूसरे खंड में राष्ट्र और इसकी समस्याएं, तीसरे खंड में वैभव का मार्ग एवं चौथे खंड में व्यक्ति निर्माण जैसे खंड शामिल हैं। पहले खंड में हमारा जागतिक लक्ष्य, मानवता का परम आश्रय, समय की चुनौती, सम्यक राजनीतिक एवं आर्थिक संरचना, हमारा राष्ट्रीय आत्मा की पुकार, सच्चे राष्ट्रीय वैभव के लिए भावनात्मक सक्रिय हिंदुत्व जीवन की आवश्यकता एवं कार्य और लक्ष्य। दूसरे खंड में हमारी मातृभूमि, मातृभूमि के पुत्र, पौरुष युक्त राष्ट्र जीवन के हेतु प्रादेशिक राष्ट्रवाद, दृढ़ धारणा के लिए साहस का आह्वान, हिंदू राष्ट्र की अनुपमता, मूलभूत सत्यों का उद्घोष एवं आंतरिक संकट। तीसरे खंड में ऐतिहासिक आवश्यकता की पूर्ति, एकात्मक शासन की अनिवार्यता, शाश्वत अधिष्ठान, आधार तत्वों का पोषण, चुनौतियां अनेक, राष्ट्रीय जीवन का अमृत कुंभ, विजय के उपासक, विजय के लिए संघर्ष, युद्धरत राष्ट्र, शिक्षाएं विस्मृत न हो, नील गगन में पल पल फहरे अपना विमल पताका, अस्पृश्यता का उपचार, उपेक्षित बंधुओं की सेवा, आत्मीयता ही सर्वोत्तम समाधान, मातृशक्ति का आह्वान एवं हम और हमारे विद्यार्थी। पुस्तक के अंतिम खंड में सफल कार्य पद्धति, वैयक्तिक तथा राष्ट्रीय चरित्र, पौरुषवान बने, ध्येयवादी मनुष्य, मूर्तिमान आदर्श एवं श्री गुरु पूर्णिमा जैसे प्रबुद्ध अध्याय शामिल हैं। गुरुजी के विचार भारत के सांस्कृतिक दृष्टिकोण से आज भी बहुत मूल्यवान हैं। वह राष्ट्र की समस्याओं और उनके निवारण की बात करते हैं। वह अगर विज्ञान के नए नए आविष्कारों के समर्थक हैं तो भारतीय सनातन परंपराओं के वाहक भी हैं। गुरुजी ने वैभवशाली हिंदू राष्ट्र का उद्घोष पूरी निर्भीकता के साथ किया। अनेक राजनीतिक प्रलोभन भी उनके चट्टान जैसे विचारों को डिगा नहीं पाए। विचार नवनीत पुस्तक में गुरुजी सभी भारतीय भाषाओं का समर्थन करते हैं। वह तमिल, मराठी, पंजाबी, बंगाली, तेलुगु और गुजराती जैसी सभी भाषाओं को राष्ट्र की भाषा कहते हैं।
वे कहते हैं कि देश की सभी भाषाएँ और उपभाषाएँ खिले हुए पुष्पों के समान हैं। गुरुजी लिखते हैं, सभी भाषाओं की प्रेरणा स्रोत देववाणी संस्कृति है। वे कहते हैं, संपूर्ण देश में लोगों को अपनी सुविधा के लिए हिंदी को प्राथमिकता देनी होगी। गुरुजी कहते हैं कि हिंदी की उन्नति के साथ हमारी सभी भारतीय भाषाएँ फलेंगी फूलेंगी। विचार नवनीत में दशकों पूर्व गुरुजी ने देश के समक्ष खड़े अनेक ज्वलंत खतरों की तरफ संकेत दिया था। धर्मांतरण, मुस्लिम आक्रामकता, जनसंख्या विस्फोट, पूर्वोत्तर में सक्रिय मिशनरीज, बढ़ते आंतरिक खतरे एवं आर्थिक असमानता जैसे मुद्दों पर उनके विचार खरे उतरे हैं। राष्ट्र की उन्नति के लिए उन्होंने राजनीतिक, आर्थिक एवं सामाजिक स्तर पर भारत के पुनर्निर्माण पर जोर दिया है। गुरुजी लिखते हैं कि व्यक्ति पूजा हमारी संस्कृति और परंपराओं में कभी शामिल नहीं रही। व्यक्ति पूजा राष्ट्र हितों के लिए हानिकारक होती है। भारत भूमि की रक्षा हमारी सर्वप्रथम प्राथमिकता होनी चाहिए। वह भारत को शस्त्र संपन्न राष्ट्र बनाने की प्रेरणा देते हुए लिखते हैं कि अपनी रक्षा के लिए हमें संपन्न देशों से शस्त्र लेने चाहिए। गुरुजी कहते हैं कि राष्ट्र जीवन का ये महान सत्य है कि प्रत्येक स्वाधीन एवं उन्नतिशील राष्ट्र का मेरुदंड स्वावलंबन होता है। वह कहते हैं, भारत की उन्नति के लिए किसानों, श्रमिकों और उद्योगपतियों सहित सभी को मिलकर काम करना होगा। विचार नवनीत में गुरुजी बताते हैं कि हमें प्रत्येक परिस्थिति में राष्ट्र की सेवा करनी है। अपनी कमजोरियों को हमें कठोरता से दूर करना होगा। सभी को व्यक्तिगत चरित्र को विकसित करना होगा। विशेष तौर पर सार्वजनिक क्षेत्र में काम करने वालों को नसीहत देते हुए गुरुजी कहते हैं, सार्वजनिक क्षेत्र में काम करने वालों पर संपूर्ण समाज की निगाह रहती है, इसीलिए उन्हें अपने चरित्र को हमेशा ऊंचा रखना होगा। विचार नवनीत गुरुजी के विचारों का ऐसा महत्वपूर्ण संकलन है जो शताब्दियों तक मनुष्यता का मार्ग प्रशस्त करता रहेगा। उनके विचार आज भी प्रासंगिक हैं, जो राष्ट्र को निरंतर जागृत करने का काम कर रहे हैं। 540 पृष्ठों की इस पुस्तक का मूल्य केवल ढाई सौ रुपए है। इस पुस्तक के अध्ययन से राष्ट्र, धर्म, समाज, मानवता एवं आध्यात्मिकता का भाव हृदय में आत्मसात होता है।